हेलो स्टूडेंट्स, हम Number System का कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रहे थे। इसमें आज का हमारा टॉपिक है Binary Addition. इससे प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हम डिफरेंट टाइप्स के नंबर सिस्टम्स के बारे में बात कर चुके हैं। इसमें हमने देखा बाइनरी नंबर क्या होता है, डेसिमल नंबर क्या होता है, ऑक्टल नंबर क्या होता है और हेक्साडेसिमल Number System क्या होता है। अगर आपने अभी तक वो लेक्चर्स नहीं देखे तो आप हमारी Number System की प्लेलिस्ट जाकर सर्च कर सकते हैं और पहले उन कॉन्सेप्ट्स को समझ सकते हैं। तो आज के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए ज़रूरी है कि आपको पता हो कि binary number system क्या होता है। I hope आपको इसका आइडिया होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि Binary Addition क्या है। एडिशन हमें पता है कि मैथमेटिक्स के अंदर हम एडिशन के लिए जो साइन इस्तेमाल करते हैं वो है प्लस का। हम अपने स्कूल लेवल से ही दो नंबर्स को ऐड करना पढ़ते आ रहे हैं कि आपके पास सपोज एक नंबर है 247 और एक नंबर है आपके पास 667। अब कोई भी आपके पास एक ग्रेड वन का स्टूडेंट इस एडिशन को परफॉर्म कर सकता है। वो एडिशन इसकी परफॉर्म करेगा और आपको भी I hope आपको पता होगा कि किस तरह से आप ये एडिशन परफॉर्म कर सकते हैं। 914 इसका बेसिकली आंसर आएगा। ये तो एक सिंपल सी कैलकुलेशन है जो हम अपनी डेली लाइफ में करते हैं। लेकिन अगर आपके पास दो बाइनरी नंबर हों, लाइक एक नंबर है आपके पास 101110 और दूसरा नंबर आपके पास है 1101, इसको आपने ऐड करना हो तो शायद आपको इसमें प्रॉब्लम होगी क्योंकि हम डेली बेसिस पे ये एडिशन परफॉर्म नहीं करते और इसका जो कॉन्सेप्ट है ये थोड़ा डिफरेंट है डेसिमल Number System से। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि किस तरह से आप दो binary numbers को ऐड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राइट साइड से हम अपनी एडिशन स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले आपके पास क्या है, पहले कॉलम के अंदर आपके पास एक वैल्यू है ज़ीरो, एक है वन। तो ज़ीरो को वन में ऐड करें तो हमें पता है सिंपली क्या आता है, वन आता है। तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट आपके पास है वन ज़ीरो, वन ज़ीरो को प्लस करूंगा तो अगेन आपके पास क्या आएगा, वन आएगा। अब इससे नेक्स्ट कॉलम में अगर हम जाएं तो आपके पास आता है वन और वन। तो वन और वन को जब आप ऐड करें तो आपके पास नॉर्मली बनता है टू। लेकिन क्या हम यहाँ पर टू लिख सकते हैं? जी नहीं, हम बात कर रहे हैं binary numbers की और बाइनरी नंबर के अंदर हमें पता है दो ही डिजिट्स होते हैं, या तो ज़ीरो होता है या वन होता है। तो यहाँ पर टू नहीं आ सकता क्योंकि टू बाइनरी नंबर का पार्ट नहीं है। तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर बेसिकली हमारे पास इसका आंसर फाइंड करने के लिए हमें इस टू को टू पे डिवाइड करना पड़ेगा। टू को हम टू पे डिवाइड करें तो आपके पास टू वन टू और आपके पास रिमाइंडर क्या बचा, ज़ीरो। तो ये जो यहाँ पर रिमाइंडर आया है ये बेसिकली इस टू की जगह पर आएगा, यानी कि वन और वन को जब हमने ऐड किया बाइनरी नंबर के अंदर तो आपके पास यहाँ पर आएगा ज़ीरो और ये जो बाकी बच गया है एक, ये आपका आगे वाले कॉलम में कैरी चला जाएगा।
तो ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए Binary Addition के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जब भी आपका कोई नंबर ज़ीरो और वन के अलावा आएगा आपको उसको बेसिकली इस तरह से डिवाइड करके उसके रिमाइंडर फाइंड करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर टू आया तो टू का रिमाइंडर आपके पास ज़ीरो आया और वन आगे कैरी चला गया। नेक्स्ट कॉलम पे आएंगे तो आपके पास क्या है, वन कैरी का और वन और वन, थ्री वंस को जब हम प्लस करेंगे तो ये क्या बनता है, थ्री बनता है। तो अगेन हम थ्री को यहाँ पर नहीं लिख सकते क्योंकि थ्री बाइनरी नंबर का पार्ट नहीं है। तो अगेन मुझे इस थ्री को टू पे डिवाइड करना पड़ेगा। थ्री को टू पे डिवाइड करूंगा तो आपके पास क्या आएगा, वन टू वन टू, और रिमाइंडर क्या बच जाएगा, वन बच जाएगा। तो it means यहाँ पर थ्री की जगह पर रिमाइंडर आएगा वन और वन ही आगे कैरी चला जाएगा। आप नेक्स्ट कॉलम में चले जाएंगे, यहाँ पर वन कैरी का और ये ज़ीरो, वन प्लस ज़ीरो आपके पास क्या बन जाएगा, वन, और लास्ट पे आपके पास सिंपल वन है तो ये वन आपके पास एज it is आ जाएगा। तो इस तरह से बेसिकली Binary Addition परफॉर्म की जाती है कि जब भी कोई नंबर ज़ीरो वन के अलावा आए उसको टू पे डिवाइड करके उसके रिमाइंडर फाइंड कर लो और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर अपने रिजल्ट के अंदर वैल्यू लिख दो, जो कि सिंपल डेसिमल नंबर की जो एडिशन है उससे मुख्तलिफ है। तो यहाँ पर जब हमने इन दो नंबर्स को ऐड किया तो आपके पास रिजल्ट क्या आया, one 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 zero one one. तो इस तरह से बेसिकली Binary Addition परफॉर्म की जाती है।
आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक टाइमली पहुंच सकें।
नेक्स्ट एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछ सकता है। Let's suppose वो कहता है कि four bit binary addition perform करो। तो यहाँ पर फोर बिट Binary Addition से मतलब क्या है कि आपके पास फोर बिट का एक बाइनरी नंबर है वन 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 ज़ीरो और एक दूसरा नंबर भी फोर बिट का है वन वन ज़ीरो वन, इसको आपने ऐड करना है। तो जब हम इसको ऐड करेंगे, राइट साइड से स्टार्ट करते हैं, ज़ीरो वन वन हो गया, वन ज़ीरो वन आ जाएगा, वन वन टू आता है, ज़ीरो आपके पास यहाँ पर रिमाइंडर बचेगा अभी हमने देखा, और वन आगे कैरी चला गया। अब यहाँ पर बन गया है वन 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 यानी कि थ्री, तो थ्री की सूरत में हमारे पास यहाँ पर वन आएगा और वन आगे कैरी चला जाएगा। अब यहाँ पर आपके पास ये कैरी अकेला रह चुका है, तो अगर हम इस कैरी को भी यहाँ पर नीचे ले जाएं तो यहाँ पर आपके पास ये फाइव बिट्स बन चुके हैं, वन वन ज़ीरो वन वन। लेकिन हम बात कर रहे हैं फोर बिट Binary Addition की। फोर बिट Binary Addition का मतलब है कि अगर आपने फोर बिट्स के दो नंबर्स लिए हैं तो इसका आंसर भी फोर बिट के अंदर होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें आपके पास एक एक्स्ट्रा बिट आ चुका है जो कि कैरी बिट है।
इस कंडीशन को आप कहते हैं ओवरफ्लो, कि जब एडिशन की सूरत में इस तरह से आपके पास एक एक्स्ट्रा बिट आ जाए उसे आप कहते हैं ओवरफ्लो। तो ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछ सकता है। अगर हम डिटेल के अंदर इसकी बात करें कि ये ओवरफ्लो है क्या, तो बेसिकली अगर हम अपने इस नंबर को 1110 को डेसिमल में कन्वर्ट करें तो इस 4 बिट का मतलब है 2 की पावर 4, और 2 की पावर 4 को आप कैलकुलेट करें तो ये बनता है 16, यानी कि 0 से लेकर 15 तक आपके इस नंबर की जो रेंज है वो है 0 से 15 तक। ये दोनों 4 बिट्स के जो नंबर हैं या कोई भी 4 बिट का नंबर है उसकी रेंज होगी 0 से 15 तक, इसके दरमियान में कोई डिजिट होगा। तो अगर हम इस 1110 को डेसिमल में कन्वर्ट करें तो ये बनता है 14, और इस नीचे वाले नंबर को अगर हम डेसिमल में कन्वर्ट करें तो ये बनता है 13, यानी कि ये दोनों इस रेंज के अंदर हैं। लेकिन जब और हम इन दोनों नंबर्स को प्लस करते हैं तो ये बन जाता है 27। तो 27 तो इस रेंज से बाहर जा चुका है, यानी कि ये 27 इस रेंज में एग्जिस्ट नहीं करता। यही चीज़ बाइनरी नंबर के अंदर कैसे पता चलती है कि जब आपके पास यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बिट बन जाए, ये 4 बिट के अलावा एक एक्स्ट्रा बिट यहाँ पर बन चुका है 5, तो ये एक्स्ट्रा बिट बता रहा है कि आपका जो नंबर है वो इस रेंज से बाहर जा चुका है, यानी ये आपके पास यहाँ पर ओवरफ्लो हो चुका है। तो ये बेसिकली एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था Binary Addition के अंदर। आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा कि किस तरह से आप दो binary numbers को ऐड कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much.